नमस्ते मित्रों चतुषकोंड ना आ वीडियो मा तमारू स्वागत छे अगावना वीडियो मा आपने चतुषकोंड अने तेना प्रकारों पर चर्चा करी विशेस रूप्ती आपने समांतर बाजु चतुषकोंड नों अभ्यास कर्यो आजे आपने समांतर बाजु चतुसकोंड ना केटलाग गुण धर्मों पर चर्चा करीशूं आओ आपने एक समांतर बाजु चतुसकोंड PQRS नी रचना करिए जो आपने आ प्रकारे बन्ने शिरो बिंदुने जोडीने विकर्ण QS बनाविए तो आपने बे त्रिकोंड मल शे शुम आ त्रिकोंड विशे आपने कई कई शक्ये छिये मित्रो शुम आ बन्ने त्रिकोंड एक रूप छे आओ एनी तपास करिए आ एक समांतर बाजु चतुसकोंड छे आथी बाजु PQ बाजु S आरने समांतर छे औने QS विकर्ण छे, एटले आ बन्ने खोणा, खोणो PQS औने खोणो RQS समान थशे कारण के आ अंतह युगमा कोण छे? आ मुझे खोणो P S Q औने खोणो R QS पन समान थशे हवे त्रीकोण P S Q औने त्रीकोण R QS जोव अहियां आ बन्ने खुणावनी जोड समान छे अने बाजू SQ सामान्य बाजू छे आथी आ बन्ने त्रीकोण ASA एक रूपता नियम अनुसार एक रूप छे हवे आपने कविश क्ये के विकर्ण QS समान्तर बाजू चतुसकोण PQRS ने बे एक रूप त्रीकोणों मा विभाजित करे छे मित्रो तमे आ बुजबज विकर्ण PR बनावी ने बनेल त्रीकोण नी एक रूपता चकाशी शको छो तमे आ बुजबज पर पहुच शो के विकर्ण PR बन चतुसकोण PQRS ने एक रूप त्रीकोणों विभाजित करे छे मित्रो आ समान्तर बाजू चतुसकोण नो एक गुणधर मा छे आने आपने प्रमैना रूप मा लखी शके छिए के कोई समान्तर बाजू चतुसकोण नो एक विकर्ण तेने बे एक रूप त्रीकोणों मा विभाजित करे छे आने जिमके आपने जानिये छिए के एक रूप त्रीकोणों ना अनुरूप भाग समान होई छे तेथी आ त्रीकोणों नी अनुरूप बाजूओ पन समान थर छे एटले बाजू PQ बाजू RS ने समान छे आने बाजू PS बाजू RQ ने समान छे मित्रो ध्यानापो आ बाजुओ समांतर बाजु चतुसकोंड नी साम सामेनी बाजुओ छे ते समांतर बाजु चतुसकोंड नो एक अन्य गुण छे आने पन प्रमैना रुपमा लखिशक आई छे इतले जो अहियां अपने एक विकर्ण AC बनाविए तो बाजु AB औने DC ने छेदता 22 अंतह युगमा कोण समान थशे तो आरेखाओ समान थशे आ बन्ने त्रिकोणों एटले त्रिकोण ABC औने त्रिकोण CDA नी मदद थी आपने एने समानतर साबित करी शक्ये छिए आपने जोई शक्ये छिए के आ बन्ने त्रिकोणों मा बाजु AB बाजु CD ना समान थशे बाजु BC बाजु DA ना बराबर छे आने बाजु AC सामन्य बाजु छे आथी आ बन्ने त्रिकोणो SSS एक रूपताना नियम अनुसार एक रूप छे एटले खोणो BAC अने खोणो DCA समान थशे अने आ अंतह युगमकोणों नी एक जोड छे आपने जानी छिए के जो एक तीरियक रेखा बे रेखाओ ने आरिते छे दे तो युगमकोणों नी एक जोड समान थशे तो बन्ने रेखाओ समान थशे एटले बाजू AB समान थशे बाजू DC ने एटले बन्ने रेखाओ समान थशे ते थी बाजू AB समान थशे बाजू DC ने जो एक चातुसकोंडनी सामसामे नी प्रतियक जोड़नी बाजुओ समान होई तो आ एक समान्तर बाजु चातुसकोंड होई छे मित्रो आपने आ परिणाम समान्तर बाजु चातुसकोंडना सामसामे नी बाजुओ माटे प्राप्त करियू શું આપણે તેના સામ સામેના ખોણા વીશે કઈ શકીય છીયે ? शुँ एक समांतर बाजु चातुस कोण नी सामसामे नी बाजुओनी जेम सामसामे ना खुणाओनी जोडियो बराबर हर्षे चालो तेनी चकाशनी करिये एक समान्तर बाजू चातुशकों D E F G बनाओ औने एक कोण मापक नी मदद थी तेना सामसामेना खोणाओनू माप शोधो तम्ये जोई शको छो के खोणो D औने F नू माप समान छे औने खोणो E औने खोणो G नू माप पन समान छे मित्रो विडियो रोकीने तम्ये आ प्रवरुत्ती औने समान्तर बाजू चतुशकों माटे पुन्रा वर्तित करी शको छो आना थी तम्ये निश्कर्ष पर पौँची जशो के बद्धा समान्तर बाजू चतुशकों ना सामसामेना खोणा बराबर होई छे आ समान्तर बाजू चतुशकों नो एक अन्यगुण छे परन्तु आनू प्रतित पन सत्य हशे चालो जोई ये जो आपणने आपेलू होई के चतुशकों एबीसी डी मा तेना प्रतियक सामसामेना खोणाओनी प्रतियक जोडना खोणा समान छे तो शून ये समान्तर बाजू चतुशकों हशे आओ आनी चकाशने करिये मित्रों आपने चतुशकों ना खोणाओना सरवालाना गुण धर्मनों अभ्यास करी चुकेला छीए तेनों उप्योग करिया आपने खोणाओने आवी रिते लखी शक्ये छीए जेमके आपनने आपवा माव्यू छे के खोणा एनू माप खोणा सी ने समान छे खोणा एनू माप खोणा सी ने समान छे अने खोणा बी नू माप खोणा डी ने समान छे તેથી સમીકરણ એકમાં ખુણા C ના સ્થાને ખુણો A અને ખુણા D ના સ્થાન પર ખુણો B લખી શકાઈ છે હવે આ સમીકરણ એક ને આ મુજબ સરળ કરી શકાઈ છે આપણને ખુણો A પ્લસ ખુણો B બરાબર 180 અન્ષ મળશી આકરુતેને ધ્યાંથી જુઓ જો બાજુ AB ને બાજુ AD અને બાજુ BC ને છેદતી રેખા માનીએ તો ખૂણો A અને ખૂણો B છેદીકાના એક તરફ ના અન્તહ કોણ છે અને આ બંને ખૂણાઓનો સરવાળો 180 અન્ષ છે આ પૂરક કોણ છે મીત્રો આપણે જાણીએ છેએ જો 1 છેદી તી રેખાં બે રેખાઓને આ મૂજબ છેદે અને બાજુ ડીસી ને સમાંતર સાબીત કરી શકો છો કઈક આ રીતે એટલે હવે આપણે કહી શકે છીએ કે પ્રમઈનું પ્રતી પણ સત્ય છે તેથી તેને પ્રમઈના રૂપમાં આ રીતે લખી શકાય છે જો ચતુસકોણના સામ સમેના ખુણા ઓની પ્રતીક જૂડના ખુણા સમાન હોય તો તે એક સમાનતર બાજુ ચતુસકો